प्यारे बच्चों, आइए हम लोग क्लास नाइन्थ के लिए नाइन्थ सीबीएसई यानी कि इंग्लिश मीडियम में मैथ का क्लास शुरू करते हैं, जो एनसीईआरटी बुक पे आधारित होगा। एनसीईआरटी बुक से हम लोग चल रहे हैं। प्यारे बच्चों, जैसा आप जानते हैं कि जैसा हम लोग पिछले क्लास में हम लोग decimal के बारे में पढ़ रहे थे कि decimal के टाइप कितने होते हैं, हम लोग सीखे थे कि एक होता है टर्मिनेटिंग, एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग। तो प्यारे बच्चों, हम लोग ये भी सीखे थे कि नॉन टर्मिनेटिंग का भी, नॉन टर्मिनेटिंग का भी दो टाइप्स होते हैं। एक का नाम है रिपीटिंग और एक दूसरा होता है नॉन रिपीटिंग, यानी कि यहाँ नॉन रिपीटिंग है और एक ठो रिपीटिंग है। तो नॉन रिपीटिंग और दूसरा होता है रिपीटिंग, दूसरा होता है नॉन रिपीटिंग। अब हम लोग सीखते हैं कि रिपीटिंग का मतलब क्या होता है, तो इसको हम लोग रेकरिंग से सूचित करते हैं, जैसे कि 1.2 का रेकरिंग। तो रेकरिंग का मतलब हुआ प्यारे बच्चों कि 1.2 बहुत बार आते जाएगा ईटीसी, ठीक है, तो इसको रिकरिंग बोलते हैं। एक नॉन रिपीटिंग होता है। नॉन रिपीटिंग का मतलब क्या कि वो रिपीट नहीं होता, जैसे यहाँ पे रिपीट हुआ ना 1.22222, तो ये, ये सब सारा बात हम लोग पिछले क्लास में सीख चुके हैं। प्यारे बच्चों, चलिए आइए हम लोग आगे सीखते हैं। आगे जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि रे-, रिपीटिंग decimal को, रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग decimal को हम लोग फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं। यानी पे यहाँ पे लिखेंगे repeating non terminating decimal decimal to fraction, fraction, यानी यहाँ लिख दीजिएगा change into, change into. Topic क्या बनाइएगा, टॉपिक हो गया change into repeating non terminating decimal to fraction. प्यारे बच्चों, कोई भी अगर रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग decimal रहेगा, यानी कि रिपीटिंग रहेगा, नॉन टर्मिनेटिंग रहेगा, तो हम लोग उसको फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं। प्यारे बच्चों, हम लोग जो सीखेंगे वो बहुत ही सबसे पहले कैसे करते हैं, जैसे एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। प्यारे बच्चों, एग्जाम्पल है, जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग repeating, repeating non terminating decimal लेते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग, का एग्जाम्पल लेते हैं 0.3 का रेकरिंग। प्यारे बच्चों ये क्या, ये क्या है, तो 0.3 का रेकरिंग एक रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग decimal है। अब इसको हमें सवाल बोलेगा कि फ्रैक्शन में चेंज करो, फ्रैक्शन में चेंज करो या फिर बोल सकते हैं कि rational number में चेंज करो। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है प्यारे बच्चों कि फ्रैक्शन में चेंज कीजिए या फिर rational number में चेंज कीजिए। तो जब कभी भी ऐसा सवाल आएगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो सवाल दिया रहेगा उसको सॉल्यूशन करने, करते वक्त आपको उसको कुछ मानना पड़ेगा। जैसे लेट x बराबर मान लिया 0.3 का रेकरिंग, ठीक है, यानी कि जो, जो वैल्यू दिया रहेगा उसको x मान लेना है। अब याद, याद रखिए प्यारे बच्चों कि कितना अंक के ऊपर रेकरिंग है, तो एक अंक के ऊपर रेकरिंग है, देख पा रहे होंगे 0.3 का रेकरिंग है, तो एक ही अंक के ना ऊपर रेकरिंग हुआ, तो जितना अंक के ऊपर रेकरिंग रहेगा उतना से आपको दोनों तरफ डिवाइड करना है। सबसे पहले यहाँ पे लिखना है 1, और कितना अंक के बाद रेकरिंग है तो सिर्फ 3 पर रेकरिंग है, तो एक जीरो, यानी कि इसका मतलब हुआ टेन, टेन, तो यहाँ लिखेंगे multiply by ten both side. तो प्यारे बच्चों जितना पर भी रेकरिंग रहेगा उतना नंबर से दोनों तरफ आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अच्छा, इसी को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टेन इंटू एक्स बराबर ten into zero point three का रेकरिंग, यानी कि इधर भी हम लोग लेफ्ट साइड भी टेन से गुना करा दिए, राइट साइड भी टेन से गुना करा देंगे। अच्छा, पता कैसे चल रहा है कि टेन टेन ही से गुना करना पड़ेगा, क्योंकि एक डिजिट पे रेकरिंग है, तो एक डिजिट पे है तो एक के बाद एक जीरो रहता। अगर यहाँ पे दो गो डिजिट रहता और उसके ऊपर रेकरिंग रहता तब हम लोग हंड्रेड से गुना करते हैं। हालांकि और एग्जाम्पल देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा। टेन को एक्स से गुना करेंगे प्यारे बच्चों हो जाएगा टेन एक्स बराबर, प्यारे बच्चों हम इसको क्या लिख सकते हैं, तो ten into zero point three bar का मतलब क्या, थ्री इसको बार पढ़ते हैं या थ्री का रेकरिंग पढ़ते हैं, तो इसका मतलब हुआ कि थ्री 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 कितना बार भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब जानते हैं हम लोग कि टेन एक्स बराबर टेन को जब इतना से मल्टीपल किए तो प्यारे बच्चों कितना बन रहा है, three point three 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 E T C बन रहा है। ये डॉट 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 दे देंगे ताकि इसका मतलब ये हुआ कि आगे भी वैसे ही।
होगा। अब हम लोग को क्या मिल रहा है तो ज़रा यहाँ पे लिखते हैं। तो उसके नीचे हम लोग को मिल रहा है ten x is equal to three point three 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 इतना, ठीक है। प्यारे बच्चों, अब इसको क्या करना है, इसको उतना टाइप्स में बांटना है। अब राइट साइड में जो आया है इसको दो भाग में ऐसे तोड़ना है कि जो हम x माने थे वो फिर पुनः x का ही रूप ले ले। तो इसलिए हम इसको ऐसे तोड़ सकते हैं, 3.333 को ऐसे लिख सकते हैं three plus zero point three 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 E T C. यानी प्यारे बच्चों करना क्या है, यहाँ के बाद से आपको जोड़ में ऐड में उस तरीके से तोड़ना है ताकि आपको जो शुरू में x माने थे वैसा ही फॉर्म का बन जाए। तो देखिए हम लोग इसको थ्री और 0.33 में तोड़ दिए तो ये बन गया किस रूप में, जरा दिखाते हैं। टेन एक्स बराबर थ्री प्लस इसी को क्या लिख सकते हैं, 0.3 का रेकरिंग, बिल्कुल लिख सकते हैं क्योंकि रेकरिंग का मतलब होता है वही चीज़ें बार बार आता है। तो हम इसी को इस रूप में लिख दिए। तो प्यारे बच्चों अब आपको ये जो वैल्यू है इसको कितना पे तोड़ें ताकि जो वैल्यू हम पहले माने थे वैसा का वैसा हो जाए। तो देखिए हम इसको थ्री और इतना पे, कोई बोलता कि sir three point three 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 है तो हम इसको ऐसे भी तो तोड़ सकते हैं two plus one point three three. हम बोलेंगे भाई बिल्कुल तोड़ सकते हैं, लेकिन ऐसा तोड़ने से हम लोगों को x जो माने थे उस फॉर्म का नहीं आया, क्योंकि हम x किसको माने हैं, 0.3 का ना रिकरिंग माने हैं, तो वैसा तो बनेगा नहीं। इसलिए जो जोड़ने, जोड़ में जो गुना करके आएगा, जो गुना करके आएगा उसको इस तरीके से तोड़ना है प्यारे बच्चों कि क्या हो जाए, तो उसको दो पार्ट में तोड़ने पर जिस जैसा कि x माने हैं उस फॉर्म का बन जाए। तो यहाँ पे उस फॉर्म का बन गया। अच्छा फिर क्या लिख दिए इसको, टेन एक्स बराबर इसको लिख दिए थ्री प्लस, इसीलिए हम यहाँ पे ऐसा ही तोड़े थे ताकि यहाँ पे क्या माने हैं जीरो पॉइंट थ्री को, जीरो पॉइंट थ्री को एक्स माने हैं, जीरो पॉइंट थ्री के रेकरिंग को एक्स माने हैं। तो यहाँ से देखिए जीरो पॉइंट थ्री का रेकरिंग है तो इसके जगह पे एक्स लिख दिए। प्यारे बच्चों जब एक्स इधर प्लस में है तो इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस एक्स बराबर में हो गया थ्री। इसलिए टेन एक्स में से नाइन एक्स गया तो नाइन एक्स बराबर में थ्री। तो प्यारे बच्चों एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री बट्टा नाइन, इधर गुना में नाइन है तो डिवाइड हो जाएगा तो कितना बन जाएगा, three by nine. Three by nine करने का मतलब प्यारे बच्चों तीन से ये नौ बार में कट जाएगा तो एक तिहाई तीन, यानी कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो ये वन बाई थ्री आ जाएगा और यही है रेशनल नंबर, यानी कि आंसर हो जाएगा वन बाई थ्री। प्यारे बच्चों, आप इसको चेक भी कर सकते हैं कि क्या हम लोगों को डिवाइड करने से आ रहा है इतना। देख लीजिए, डिवाइड करके दिखा देते हैं। वन में जरा आप तीन से डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ तो डिवाइड नहीं लगेगा, तो पॉइंट यहाँ जीरो, फिर थ्री थ्री जा नाइन, फिर से वन बचेगा, तो एक बार पॉइंट दे दिए हैं तो जीरो हम कई बार भी बैठा सकते हैं, तो थ्री थ्री जा नाइन, वन जीरो बैठाते जाएंगे। तो देख पा रहे होंगे हमेशा आ रहा है zero point three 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 और कभी नहीं कटेगा, तो हम इसको बोलेंगे, और ये रिपीटिंग हो रहा है, बार बार वही चीज़ें रिपीट हो रहा है, तब हम इसको बोल देंगे कि नॉन रिपीटिंग, सॉरी रिपीटिंग है और नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, इस तरीके से हम लोग आंसर कर सकते हैं, यानी कि कोई भी रिपीटिंग को ही हम लोग चेंज कर सकते हैं। यानी प्यारे बच्चों, ऐसा आप समझिए कि जिस decimal के ऊपर रेकरिंग रहेगा उसको हम लोग चेंज करते हैं पी बटा क्यू के रूप में। प्यारे बच्चों, तो आइए हम लोग एक अगला एग्जाम्पल लेते हैं। तो अगला एग्जाम्पल में कुछ इस तरीके से एग्जाम्पल है, जरा एग्जाम्पल दिखाते हैं। तो एक और एग्जाम्पल लेते हैं क्वेश्चन में। इस बार एग्जाम्पल लिए हुए हैं कुछ इस तरह से, हाँ ऐसा लेते हैं एग्जाम्पल। इस बार लेते हैं four point two seven five का रेकरिंग। देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये क्या है, सवाल है four point two seven five का रेकरिंग। प्यारे बच्चों, करना क्या है, सबसे पहले जो सवाल दिया रहेगा उसको आप उसको मान लीजिए। तो हम मान लिए लेट x बराबर four point two seven five का रेकरिंग, ठीक है। अब आपको इसमें करना क्या है, इसको x मानने के बाद हम क्या बोले हैं कि आपको मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई बाई। अब कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, तो कितना डिजिट के बाद ऊपर रेकरिंग है प्यारे बच्चों, तो दो डिजिट के बाद, इसलिए हम वन पे डबल जीरो से गुना करेंगे बोथ साइड, यानी कि दोनों तरफ हम लोग हंड्रेड से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो इधर हम क्या, इधर कितना बनेगा, तो हंड्रेड इंटू एक्स, दोनों तरफ गुना करना है, तो एक्स के तरफ भी गुना कर दिए और इधर भी गुना करना है, तो यहाँ लिख देंगे hundred into four point two seven five के रेकरिंग। अच्छा, इसको जब हंड्रेड को एक्स से कर दिए तो ये हो गया हंड्रेड एक्स बराबर हंड्रेड इंटू, प्यारे बच्चों जरा इसको अच्छा से देखिए तो ये, ये क्या बताता है, फोर पॉइंट टू। अब सेवन फाइव के रेकरिंग है तो टू के बाद seven five, seven five, seven five, seven five, ये बार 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 रिपीट होगा, ठीक है।
तो फिर क्या होगा, तो hundred into x is equal to hundred को जब प्यारे बच्चों इतना से गुना कीजिएगा, हंड्रेड को इतना से गुना कीजिएगा तो कितना आएगा प्यारे बच्चों, तो ज़रा देख लीजिए, हम लोगों को जो आंसर आएगा वो four two seven point four two seven point five seven five seven five seven five seven E T C आएगा। यानी कि जब आप गुना कर रहे हैं इसका और इसका गुना कितना हो जाएगा, तो दो गो जीरो है, तो दो गो जीरो के बाद पॉइंट होगा, तो four two seven point five seven five seven five seven repeat होने लगेगा। लेकिन प्यारे बच्चों अब आपको जो मेन दिमाग लगाना है कि ये जो आया है गुना करके, इसको कितना के फॉर्म में तोड़ा जाए, कितना के फॉर्म में तोड़ा जाए कि क्या बने, तो जो एक्स माने थे उतना बन जाए। तो सबसे पहले यहाँ क्या है, चार सौ सत्ताईस है, है ना, तो चार सौ सत्ताईस है, तो इसको कितना में तोड़ना पड़ेगा, इसको तो पक्का है कि चार सौ तेईस तोड़ दीजिए, तो चार सौ तेईस तोड़िएगा तो यहाँ पे तो पक्का चार आ जाएगा, क्योंकि चार सौ सत्ताईस में यहाँ पे चार सौ सत्ताईस तेईस और चार मिलके हो जाता है चार सौ सत्ताईस। लेकिन प्यारे बच्चों अब यहाँ पे पॉइंट हमको चाहिए कितना, टू सेवन फाइव, यहाँ पे टू सेवन फाइव ये चाहिए ना, ये हम लोगों को चाहिए, ठीक है। अब ये हम लोगों को चाहिए तो यहाँ पे क्या रखा जाए, तो यहाँ पे हम लोगों को रखना पड़ेगा फोर ट्वेंटी थ्री है। अब यहाँ पे हम लोग चार पॉइंट टू सेवन फाइव का रेकरिंग कर दिए तो यहाँ पे तो चार सौ तेईस बच रहा है। अब इसमें हम लोग को और क्या करना पड़ेगा कि चार सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच होने लगेगा। आप देख पा रहे होंगे, या फिर इसको और अच्छे ढंग से समझने के लिए आप यूँ बोलिए तो आप किसको एक्स माने हुए हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो आप एक्स माने हैं वो किसको माने हैं, four point two seven five two seven five. तो आप ये वही चीज़ को जिसको एक्स माने हैं, यानी कि प्यारे बच्चों जो गुना करके आता है उसके बाद कितना के फॉर्म में तोड़ना है उसके लिए एक शॉर्ट ट्रिक बताते हैं। आप एक्स किसको माने हैं, इसको four point two seven five seven five हमेशा आ रहा है, तो आप यहाँ seven five seven five seven five इसी को ना आप एक्स माने हैं। अब प्यारे बच्चों अब ऐड में क्या करके लिखा जाए, ऐड करके क्या लिखा जाए कि वो चार सौ सत्ताईस पॉइंट इतना इतना हो जाए। तो चार, ये तो चार पॉइंट ऑलरेडी है, तो यहाँ आप लिख दीजिएगा दो सौ कितना, चार सौ तेईस तो 423 और 4 मिलकर 427 हो जाएगा। लेकिन पॉइंट के बाद यहाँ कितना है? टू, और यहाँ हमको चाहिए कितना? फाइव, तो यहाँ पे थ्री होगा, तो टू और थ्री मिलके फाइव, और बाकी seven five seven five seven five repeat होने लगेगा। यानी करना क्या है सिंपल वे में कि जो गुना करके आएगा उसको कितना कितना के फॉर्म में तोड़ेंगे, तो जिसको हम लोग x माने रहेंगे, यानी x किसको माने हैं? 4.275 को x माने हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पे 4.27575 को हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे, यानी कि 4.2 और 75 75 75 लिख लिया। अब इसमें क्या घट रहा है कि जोड़ने से 427 पॉइंट इतना हो जाएगा, तो इसमें घट कितना रहा है? 423.3, ये घट रहा है। तो जो चीज़ घट रहा है उसको लिख देंगे और इधर लिख देंगे वही चीज़ हंड्रेड एक्स। प्यारे बच्चों, इसलिए हम लोग यहाँ पे वही चीज़ लिखते हैं ताकि इसी चीज़ को हम माने हुए होते हैं x। तो यहाँ x plus चार सौ तेईस पॉइंट तीन यहाँ वाला। अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों कि x इधर प्लस में है, इधर लाते हैं तो हंड्रेड एक्स माइनस एक्स बराबर इधर क्या बच जाएगा चार सौ तेईस पॉइंट तीन, और हंड्रेड एक्स में से ये वाला अगर x जाएगा तो यहाँ कितना हो जाएगा निन्यानवे एक्स बराबर चार दो तीन तीन। इसलिए प्यारे बच्चों x का जो वैल्यू होगा चार दो सॉरी तीन पॉइंट है, तीन पॉइंट तीन बट्टा में निन्यानवे। अगर हम इसको अच्छा से लिखना चाहें तो ये पॉइंट हटेगा तो नीचे एक जीरो आ जाता है, तो इस तरह से इसको लिख सकते हैं चार दो तीन तीन बट्टा नौ नौ जीरो। तो इस तरीके से प्यारे बच्चों हम लोगों का आंसर आ जाएगा। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया, चलिए फिर एक और एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं। इस बार एग्जाम्पल कुछ ऐसा है, देख पा रहे होंगे क्वेश्चन, फिर से एक और एग्जाम्पल, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है कि अगर कोई रिपीटिंग वाला नंबर रहेगा उसको हम लोग कैसे रेशनल में चेंज कर देते हैं। देखिए ये रेशनल में प्यारे बच्चों चेंज हो गया, कैसे? क्योंकि p बटा q ना होता है रेशनल, तो ऊपर हो गया p और नीचे हो गया q। चलिए एक और हम लोग एग्जाम्पल देते देकर समझते हैं। इस बार एग्जाम्पल है 1.043 का रेकरिंग है, देख पा रहे होंगे, या फिर 432 का, का लिख देते हैं, अब रेकरिंग है, ठीक है। प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन है और हमें क्या बोल रहा है, इसको p by Q के रूप में लिखो, यानी कि rational number में चेंज करो। सबसे पहले क्या करेंगे प्यारे बच्चों, आप इसको x मानिए, तो लेट x बराबर 1.0432 का रेकरिंग। इसी को हम ऐसे लिख सकते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, x बराबर 1.0432 432 कितना बार, यही चीज़ बार बार रिपीट होगा, four three two four three two E T C, ठीक है। यानी जितना के ऊपर रेकरिंग रहता है वही चीज़ें बार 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 आने, आना शुरू हो जाता है। अब यहाँ पे कितना से मल्टीप्लाई कराना होगा प्यारे बच्चों, तो मल्टीप्लाई बाय कितना से करेंगे, तो कितना डिजिट के ऊपर जीरो है, तो यहाँ पे दिख पा रहा होगा तीन डिजिट के, इसलिए वहाँ पे करेंगे वन थाउजेंड बोथ साइड, यानी कि दोनों तरफ हम लोग वन थाउजेंड से एक पर तीन जीरो दिए, एक हज़ार से दोनों तरफ मल्टीप्लाई किए। तो इधर क्या बनेगा प्यारे बच्चों, एक हज़ार इंटू एक्स बराबर एक हज़ार इंटू इतना, कितना, तो one point zero four three two four three two four three two, यही चीज़ें रिपीट होगा। अब गुना कर लीजिए, कितना बनेगा, one hundred x is equal to one thousand, sorry one thousand x. अब यहाँ तीन गो जीरो है तो तीन अंक के बाद आएगा, यानी कि बनेगा one zero four three point two four three two four three two four three two four three. यानी जब आप इसको एक हज़ार से इसको गुना कीजिएगा तो इतना आएगा, कितना, one zero four three point two four three two four three, ऐसा सब आने लगेगा। प्यारे बच्चों अब करना क्या है आपको कि जिसको आप x माने हैं उसको लिखना पड़ता है यहाँ। तो आप किसको x माने हैं, तो इसको ना, किसको, तो one point zero four three two four three two four three two, आप इसको x माने हैं ई टी सी तक। अब इसमें प्यारे बच्चों क्या ऐड किया जाए कि ये वन जीरो फोर थ्री हो जाए। पॉइंट के पहले देखिए वन जीरो फोर थ्री है, यहाँ पॉइंट के पहले वन है, तो क्या घट रहा है, तो वन जीरो फोर टू घट रहा है, तो वन जीरो फोर टू हो गया, फिर पॉइंट पॉइंट, उसके बाद क्या आना चाहिए, टू, तो यहाँ कितना है जीरो, तो यहाँ टू ऐड करेंगे तो टू और जीरो मिलके टू हो गया। उसके बाद फोर थ्री टू ऑलरेडी आना स्टार्ट हो गया। तो हम लोग इतना को इतना के साथ ऐड करेंगे तो जो गुना करके आया है उतना ऑलरेडी आ जाएगा। अब यहाँ पे लिख देंगे कितना, वन थाउजेंड एक्स। प्यारे बच्चों यहाँ लिख देंगे वन थाउजेंड एक्स, और इसी को ना हम शुरू में एक्स माने हुए हैं, तो इसीलिए इतना के जगह पे हम क्या रख देंगे एक्स, और प्लस में लिख देंगे one zero four two point two. और जब एक्स इधर आएगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा one zero zero x minus x बराबर one zero four two point two. प्यारे बच्चों जब एक घटाएंगे तो नौ सौ निन्यानवे एक्स बराबर one zero four two point two. इस तरीके से हम लोग का आंसर आ जाएगा एक्स का value one zero four two point two बट्टा यहाँ गुना है तो यहाँ भागा में आ जाएगा। अब इसी पॉइंट को जब हटाएंगे तो एक जीरो नीचे आ जाएगा, मतलब one zero four two two point नाइन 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 एगो ज़ीरो। तो इस तरीके से ऊपर वाला हो गया पी और नीचे वाला हो गया प्यारे बच्चों क्यू, और ये हम लोगों को कहलाएगा रेशनल नंबर। तो इस तरीके से हम लोग पी बटा क्यू के रूप में यानी कि रेशनल नंबर में किसी भी बार वाले या रेकरिंग वाले नंबर को हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों आपको जो ट्राई करना है वो एक होमवर्क्स में हम आपको क्वेश्चन दे देते हैं, उसको आप ज़रूर बनाकर और ग्रुप में सेंड कीजिए। तो पहला होमवर्क्स में आपको क्वेश्चन देते हैं, पहला है 0.6 का बार, दूसरा क्वेश्चन 2.25 का बार और तीसरा क्वेश्चन 0.001 का बार। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको तीन ठो दिया गया है। आप इसी क्वेश्चन को आप किस में चेंज करिएगा, रेशनल नंबर में, यानी कि इसको रेशनल नंबर में चेंज करके और आप ज़रूर से ज़रूर बनाकर अपने ग्रुप में इसको सेंड कीजिए और फिर इसका आंसर लाइए। तब तक आज के क्लास को यहीं तक समाप्त करते हैं। धन्यवाद।